नमस्ते, मैं हूं girish Sidram Shinde और आज के इस टॉपिक में हम लोग Refrigerant distributer जो है उसके बारे में बात करेंगे। तो Refrigerant distributer को समझने से पहले हम लोग यहाँ पे देखेंगे सिंगल सर्किट कॉइल क्या होती है। तो यहाँ पे डायग्राम में आप देख सकते हो, ये जो कॉइल या इवापोरेटर आपको नजर आ रहा है that is single circuit evaporator. तो सिंगल सर्किट इवापोरेटर में क्या होता है, इसको हम सिर्फ छोटे मशीन में यूज कर सकते हैं, जैसे कि रेफ्रिजरेटर हो गया या वाटर कूलर हुआ, तो उस पर क्या होगा, रेफ्रिजरेंट जो भी आएगा वो प्रॉपरली बॉयल ऑफ हो जाता है। लेकिन जब मशीन की कैपेसिटी बढ़ जाती है, फॉर एग्जांपल एयर कंडीशनर के लिए अगर हम सिंगल सर्किट इवापोरेटर यूज करते हैं तो इन that case जो भी रेफ्रिजरेंट यहाँ पे आता है तो उसको काफी प्रेशर ड्रॉप हो जाता है, क्योंकि कॉइल की लंबाई काफी ज्यादा है और because of इतनी लंबी कॉइल होने के कारण उसका प्रेशर ड्रॉप ज्यादा होने के कारण यहाँ पे सही प्रेशर मेंटेन नहीं हो पाता और इसके वजह से हमें सिंगल सर्किट कॉइल वहाँ पे यूज नहीं करनी है। सेकंड थिंग क्या होती है, जो भी रेफ्रिजरेंट यहाँ पे आता है ना वो कहीं ना कहीं बीच में इवापोरेट हो जाता है। मतलब ये जो कॉइल है, इतनी लंबी कॉइल है, तो इसके जो 50% जो कॉइल है इसी में यहाँ पे इस स्पॉट में क्या हो जाएगा, रेफ्रिजरेंट पूरी तरीके से बॉयल ऑफ हो जाएगा और आगे की ओर में सिर्फ और सिर्फ क्या हो जाएगा, वेपर रेफ्रिजरेंट जाएगा। तो जो लिक्विड रेफ्रिजरेंट है वो सिर्फ इतने पोर्शन में रहेगा, यहाँ से यहाँ तक। तो जो एक्टिव कॉइल रहेगी वो सिर्फ इतनी कॉइल जो होगी that will be active coil, और उसके आगे जो है वेपर रेफ्रिजरेंट पास होने के कारण ये जो आगे का पोर्शन है वो इतनी इफेक्टिवली कूलिंग नहीं करेगा। तो कॉइल का जो है 50% ही एरिया जो है 50% ही कूलिंग कर रहा है, मतलब कॉइल खाली 50% इफिशिएंट है, बाकी 50% कॉइल इफिशिएंट नहीं है। तो सिंगल सर्किट इवापोरेटर के बारे में क्या दिया है, single circuit evaporator can not be use in large air conditioner. Large air conditioner में सिंगल सर्किट इवापोरेटर को यूज नहीं कर सकते because of excessive pressure drop. इसमें प्रेशर ड्रॉप काफी होता है और लिक्विड रेफ्रिजरेंट कहीं पे तो बीच में ही बॉयल ऑफ हो जाते हैं और बाकी पोर्शन में सिर्फ और सिर्फ वेपर रेफ्रिजरेंट पास होता है। That is why हम यहाँ पे सिंगल सर्किट इवापोरेटर जो है बड़े एयर कंडीशनर में यूज नहीं कर सकते। तो जहां पे सिंगल सर्किट इवापोरेटर है वहां पे डिस्ट्रीब्यूटर की कोई जरूरत नहीं है, रेफ्रिजरेंट distributer की जरूरत नहीं है, वहां पे रेफ्रिजरेंट डिस्ट्रीब्यूट हो गई होगा क्योंकि कॉइल की साइज छोटी होती है। लेकिन जैसे कि यहाँ पे डायग्राम में देख सकते हो, यहाँ पे हमने मल्टी सर्किट इवापोरेटर यूज किए हैं। ओके, तो यहाँ पे मल्टी सर्किट इवापोरेटर में क्या होता है, रेफ्रिजरेंट जो है ना, थोड़ा रेफ्रिजरेंट इसमें से जाएगा, ओके, फिर यहाँ पे वो लिक्विड रेफ्रिजरेंट बॉयल ऑफ होके सक्शन लाइन के हेडर में जाएगा। ओके, then इसको हम हेडर भी कह सकते हैं, मैं यहाँ पे लिख दूं। ओके, आगे क्या हो जाता है, आगे कुछ रेफ्रिजरेंट जो है यहाँ पे आएगा इस कॉइल में और फिर यहाँ से सक्शन हेडर में जाएगा, कुछ रेफ्रिजरेंट जो है यहाँ पे आ जाएगा और यहाँ से सक्शन हेडर में चला जाएगा। तो यहाँ पे हमने क्या एडवांसमेंट की, हमने जो कॉइल थी उस कॉइल के तीन हिस्से कर दिए, फर्स्ट सेकंड थर्ड, और जो कॉइल में से रेफ्रिजरेंट क्या हो रहा है अभी तीन हिस्सों में डिवाइड हो रहा है। तो हर एक कॉइल को सफिशिएंट लिक्विड रेफ्रिजरेंट जो है ना, इसको भी मिलेगा, इसको भी मिलेगा, इसको भी मिलेगा। लेकिन यहाँ पे मैंने Refrigerant distributer यूज नहीं किया है। तो Refrigerant distributer जब यूज नहीं करते तो क्या होता है, without refrigerant distributor the top section of the coil will get predominantly gas and very little liquid refrigerant, while the other section will get more liquid than the Then they can evaporate. मतलब इस केस में क्या होगा, अगर मैं refrigerant distributer यूज नहीं करता हूं तो यहाँ पे ना फ्लैश गैस बनती है, एक्सपांशन वॉल के बाद में फ्लैश गैस बनती है। ओके, फ्लैश गैस, तो फ्लैश गैस का परसेंटेज क्या होता है, 19% से लेके 24% तक क्या होती है फ्लैश गैस। फ्लैश गैस क्या होती है, जब रेफ्रिजरेंट इवेपोरेटर में एंटर करता है तो रेफ्रिजरेंट का खुद का टेम्परेचर कम करना होता है, तो रेफ्रिजरेंट का खुद का टेम्परेचर कम करना होता है तो रेफ्रिजरेंट अपने में से ही 19 से 24% जो भी उसकी एफिशिएंसी होगी उसके अकॉर्डिंगली वो 19% या 24% के बीच में रेफ्रिजरेंट यहीं पे उबाल देगा। ओके, और बाकी बचा हुआ रेफ्रिजरेंट जो है लिक्विड फॉर्म में रहेगा जो ये तीनों कॉइल में डिस्ट्रीब्यूट होगा। But in the case of वहां पे जहां पे refrigerant distributer नहीं यूज होता है, जैसे कि यहाँ पे refrigerant distributer यूज नहीं किया है, तो ऐसे केस में क्या होगा, जो वेपर रेफ्रिजरेंट होगा वो इस कॉइल में चला जाएगा। ओके, और ये जो कॉइल है वो इतनी ज़्यादा अच्छी तरीके से काम नहीं करेगी और बाकी जो कॉइल्स होती है इसको ज़रूरत से ज़्यादा लिक्विड रेफ्रिजरेंट मिल जाएगा और ज़रूरत से ज़्यादा लिक्विड रेफ्रिजरेंट मिलने के कारण ये जो है इसमें लिक्विड फ्लड बैक होने के चांसेस है। तो हमें क्या करना होता है, हमें ऐसा कुछ अरेंजमेंट करना होता है जिससे कि ये तीनों कॉइल को इक्वल रेफ्रिजरेंट मिले और उसके लिए जो यूज किया जाता है उसको हम क्या कहते हैं, refrigerant distributer. तो आप यहाँ पे डायग्राम में देख सकते हो, यहाँ पे जो ट्रायंगुलर पोर्शन है that is called as a refrigerant distributor. इसमें सेंट्रीफ्यूगल टाइप में रेफ्रिजरेंट जो है ऐसे व्हील किया जाता है, ऐसे गोल गोल घुमाया जाता है। ओके, तो उससे क्या हो जाता है, जो भी थर्मोस्टेटिक एक्सपांशन वॉल या एक्सपांशन वॉल से रेफ्रिजरेंट आता है वो यहाँ पे राउंड घूमता है और फिर ये जो पाइप्स होते हैं उस पाइप में इक्वल जो है वेपर एंड लिक्विड का मिक्सचर यहाँ पे दिया जाता है। तो जो भी फ्लैश गैस है वो थोड़ा सा इस कॉइल में सर्कुलेट होगा, थोड़ा फ्लैश गैस एंड लिक्विड इस कॉइल में भी चला जाएगा, थोड़ा फ्लैश गैस एंड लिक्विड इस कॉइल में भी चला जाएगा। तो जो तीनों कॉइल्स है वो तीनों कॉइल को इक्वली जो है लिक्विड एंड वेपर जो है मिक्स होके यहाँ पे मिलेगा। तो यहाँ पे क्या लिखा है उसको पढ़ते हैं, multi circuit evaporator in a multi circuit coil fed by one throttling device और एक्सपांशन वॉल। एक एक्सपांशन वॉल या थ्रोटलिंग डिवाइस को फीड किया जाता है। All flash gas form at its outlet will rise to the topmost coil section and thus no liquid may be very little liquid refrigerant will be circulate through the it, making it ineffective. तो अगर हम मल्टी सर्किट इवापोरेटर में यूज नहीं करते, किसको यूज नहीं करते, अगर refrigerant distributer को यूज नहीं करते तो काफी कम मात्रा में जो है लिक्विड रेफ्रिजरेंट जो है वो कहाँ पे जा सकता है, इसमें फर्स्ट कॉइल में जा सकता है। तो हमें फर्स्ट कॉइल में क्या करना होता है, लिक्विड और जो वेपर रेफ्रिजरेंट है उसका मिक्सचर जाना चाहिए। सेम क्वांटिटी में लिक्विड वेपर मिक्सचर यहाँ पे जाना चाहिए और सेम क्वांटिटी में लिक्विड वेपर मिक्सचर जो है वो यहाँ पे भी जाना चाहिए। That is why we use this kind of refrigerant distributor. तो इसमें सेंट्रीफ्यूगल जो टाइप्स में रेफ्रिजरेंट व्हील किया जाता है, गोल गोल घुमाया जाता है और उससे जो है दोनों भी चीज़ें मिक्स हो जाती है, जो लिक्विड है और फ्लैश गैस जो है, ओके, फ्लैश गैस जो इसमें होती है और प्लस जो लिक्विड होता है इसको मिक्स किया जाता है और मिक्स करके दोनों जो है इक्वल क्वांटिटी में सब कॉइल को डिस्ट्रीब्यूट करने की यहाँ पे कोशिश की जाती है। तो कैसे होता है refrigerant distributer, यहाँ पे देख सकते हैं। मैंने एक जस्ट डायग्राम बनाया, बीच में इसके रिस्ट्रिक्शन है, तो क्या हो जाता है, जो भी रेफ्रिजरेंट आता है that should pass from this portion. Okay, इस पोर्शन से वो क्या होता है, रेफ्रिजरेंट पास हो जाता है और इसको व्हील किया जाता है, ऐसे गोल गोल घुमा के इसको आगे भेजते हैं, तो जो भी वेपर लिक्विड मिक्सचर है वो साइड में ऐसे चला जाता है, बीच वाला पोर्शन जो खाली रहता है। ओके, ये इसका साइड व्यू है। फ्रंट व्यू में देखोगे तो ये पोर्शन जो है ये ब्लैंक है, ये जो है ना यहाँ पे ऐसे होता है, और जो भी रेफ्रिजरेंट आउटलेट होता है वो यहाँ से थोड़ा बाहर निकलेगा, थोड़ा यहाँ से बाहर निकलेगा, तो यहाँ से गोल गोल घूम के रेफ्रिजरेंट बाहर निकल रहा है। तो ईच एंड एवरी जो आउटलेट है उसमें से थोड़ा सा वेपर और थोड़ा सा लिक्विड जो है यहाँ से बाहर निकलता है। तो यहाँ पे refrigerant distributer के बारे में कुछ दिया है। The refrigerant distributor mixes the flash gas and the liquid. ये क्या करता है, लिक्विड और फ्लैश गैस दोनों को मिक्स करता है होमोजीनियसली, एक साथ मिक्स करता है, and feed practically equal quantity of the mixture to all the section of the coil. Coil में जितने भी सेक्शन है उस सेक्शन को इक्वल रेफ्रिजरेंट जो है, इन ये जो आउटलेट है ये सारे क्या है, रेफ्रिजरेंट आउटलेट है। ओके, इस आउटलेट में से इक्वल जो है लिक्विड एंड वेपर का मिक्सचर जो है ये दिया जाता है। वेपर मतलब उसमें फ्लैश गैस होती है। तो इस तरीके से बीच में से रिस्ट्रिक्शन होता है और यहाँ से क्या हो जाता है, इक्वल क्वांटिटी में लिक्विड और वेपर जो है वो मिक्स करने का काम और देने का काम किसको करता है, कॉइल को करता है, ताकि ये जो तीनों कॉइल्स होती है ये तीनों कॉइल्स को इक्वल क्वांटिटी में क्या मिलते रहे, लिक्विड और वेपर रेफ्रिजरेंट मिलते रहे, ताकि कोई भी कॉइल जो है उसमें एक्सेस लिक्विड रेफ्रिजरेंट ना आए, ताकि कोई लिक्विड फ्लड बैक कंप्रेसर को ना हो जाए, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि एक कॉइल जो है उसमें वेपर ज़्यादा रहेगा तो कॉइल का एक सेक्शन काम नहीं करेगा और बाकी सेक्शन जो है वो ज़्यादा एक्टिव रहेंगे, या फिर इतना इसमें रेफ्रिजरेंट आएगा कि लिक्विड बॉयल ऑफ ना हो सके। तो इसका ध्यान रखने के लिए जो refrigeration सिस्टम होती है उसमें refrigerant distributer का यूज़ किया जाता है। ज़्यादा करके आपको जो पैकेज एयर कंडीशनर होते हैं उसमें उसके आगे की जो मशीन है उसमें refrigerant distributer आपको दिखाई देगा। इवन विंडो एयर कंडीशनर में भी देखोगे तो आपको ऐसे दो कॉइल्स यहाँ पे दिखाई दे सकती है, दो कैपिलरीज होती है, एक डिस्ट्रीब्यूटर नहीं होता लेकिन दो कैपिलरीज होती है जो सेपरेट रेफ्रिजरेंट जो है अलग अलग जो कॉइल्स होती है उसको रेफ्रिजरेंट प्रोवाइड करती है। लेकिन आपको पक्का जो पैकेज एसी होती है, पीएसी, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ पीएसी, तो पीएससी में आप चेक करो, पीएससी की जो पैकेज एसी की जो कूलिंग कॉइल होती है वहाँ पे आपको इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूटर जो है दिखाई देते हैं। तो एक फंक्शन हो गया refrigerant distributer का। सिर्फ जो उसका लोकेशन जो होता है ना, यहाँ पे मैंने सीधा बताया, प्रैक्टिकली जब आप देखने जाओगे तो आपको ये जो डिस्ट्रीब्यूटर होते हैं ऐसे वर्टिकल नजर आते हैं, ताकि है ना अच्छी तरीके से लिक्विड और वेपर जो है मिक्स हो सके। तो आप ऑलवेज देखो जो भी refrigerant distributer होंगे वो कैसे होंगे, ऐसे वर्टिकली इंस्टॉल किए जाते हैं। हॉरिजॉन्टली जस्ट मैंने यहाँ पे एक्सप्लेनेशन के लिए ड्रॉ किया, अदरवाइज आपको वर्टिकल refrigerant distributer ज़्यादा करके यहाँ पे दिखाई देंगे। Thank you for watching this video. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और ऐसे और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम जल्द मिलेंगे और एक वीडियो के साथ में, तब तक के लिए गुड बाय।